डियर यूजर, पिछली वीडियो में हमने HTML लिस्ट के बारे में जाना था और आज की इस वीडियो में हम HTML TABLE के बारे में जानेंगे। तो HTML में टेबल बनाने के लिए सबसे पहले हम न्यू फाइल पर क्लिक करेंगे। न्यू फाइल पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर लिखेंगे टेबल डॉट HTML, क्योंकि आज हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं, टेबल के बारे में। तो हम टेबल डॉट HTML नाम से एक फाइल बना लेते हैं और यहाँ पर डॉट HTML इसका एक्सटेंशन होता है जिसे लगाना ज़रूरी होता है। इंटर प्रेस कर देंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर लिस्ट डॉट HTML जो हमने पहले पढ़ा था वो है, तो इसको हम यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। तो अभी हमारे पास टेबल डॉट HTML नाम की एक फाइल है और यहाँ पर अब हमें क्या करना है, कोडिंग करना है। तो कोडिंग करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, HTML का जो बेसिक कोड होता है हम यहाँ पर लिख लेंगे। तो HTML का बेसिक कोड लिखने के लिए हम शिफ्ट और एक्सक्लेशन मार्क यहाँ पर प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद हम इंटर प्रेस कर देंगे। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं HTML का जो बेसिक कोड है यहाँ पर आ चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर डॉक्यूमेंट की जगह पर लिख देना है टेबल इन HTML या फिर HTML TABLE लिख देते हैं, HTML TABLE. तो अभी हमने यहाँ पर लिख दिया है टाइटल में HTML TABLE. अब जो हमें टेबल बनाना है तो टेबल बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, बॉडी के अंदर जो है टेबल के टैग जो होते हैं यहाँ पर लिखने होंगे। तो सबसे पहले हम आपको बता दें HTML में टेबल हम कैसा बनाएंगे। तो टेबल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक इमेज पहले से रखा हुआ है, तो यहाँ पर लिखा हो टेबल डॉट पी एन जी, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। इसको हम HTML में बनाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर, यहाँ पर फोर रो है और one two three four, four column है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो नंबर लिखा हुआ, नेम लिखा हुआ, पोजीशन लिखा हुआ और शैली लिखी हुई है। तो ये भी एक रो है या फिर आप बोल सकते हैं ये एक टेबल हीड है। तो कुछ इस तरह का टेबल हम जो है HTML में बनाएंगे। तो इस तरह का टेबल बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, पहले हमें टेबल टैग जो होता है उसको यहाँ पर लिखना होगा। तो कैसे लिखेंगे, तो हम आ जाते हैं यहाँ पर टेबल डॉट HTML में और यहाँ पर बॉडी के अंदर हमें क्या करना है, टेबल बनाना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक टेबल टैग ले लेंगे। तो टेबल टैग लेने के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे टेबल। तो अभी हमने क्या किया है, बॉडी के अंदर हमने टेबल टैग ले लिया है। अब इस टेबल टैग के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर कितने रो हैं, तो पहला रो, दूसरा रो, तीसरा रो, चौथा रो, यहाँ पर चार रो हैं। तो हमें क्या करना होगा, चार टेबल रो बनाना होगा। तो टेबल रो बनाने के लिए हम यूज करते हैं टी आर टैग का, जिसका फुल फॉर्म होता है टेबल रो। तो चलिए हम HTML में चलते हैं और यहाँ पर चार टेबल रो ले लेते हैं। तो टेबल रो बनाने के लिए हमें टी आर टैग का यूज करना होता है। तो यहाँ पर हमने टी आर टैग लिख दिया है और इसको हम स्पेस दे देते हैं। तो कुछ इस तरह से हमने एक टी आर टैग बना लिया। उसके बाद हम यहाँ पर एक और बना लेते हैं टी आर टैग।
क्योंकि हमें चार टेबल रो बनाना है तो इसको भी हम स्पेस दे देते हैं। तो यहाँ पर हमने टी आर का मतलब टेबल रो एक बना लिया, उसके बाद हमने यहाँ पर दूसरा बना लिया। ऐसे ही हमको चार बनाना होगा, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे इमेज में तो यहाँ पर चार टेबल रो है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो हमें चार टेबल रो बनाना होगा, तो इसके लिए हम चार टी आर का यूज करेंगे। तो ये हमारा ये एक हो गया, क्योंकि ये ओपनिंग टैग है और ये क्लोजिंग टैग है। तो इस तरह से हमने एक टी आर ले लिया, उसके बाद हमने यहाँ पर दूसरा टी आर ले लिया। ऐसे ही हम एक और लेते हैं, यहाँ पर टी आर लिखते हैं और इसको भी हम न्यू लाइन में कर देते हैं। उसके बाद हम एक और लेंगे तो यहाँ पर टी आर लिखेंगे और इसको भी इस तरह कर देंगे। अब हम इसका लाइव प्रीव्यू कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं शो प्रीव्यू पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे कुछ भी शो नहीं हो रहा, क्योंकि अभी हमने यहाँ टेबल रो में कोई भी डाटा यहाँ पर नहीं दिया है। तो हमें सबसे पहले यहाँ पर डाटा देना होगा। जब हम डाटा देंगे तो यहाँ पर आपको शो होगा। तो अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे तो यह टाइटल जो है हमारा शो हो रहा है। HTML TABLE यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर भी टाइटल में लिखा हुआ है, तो हमारा टाइटल यहाँ पर शो हो रहा है। लेकिन टेबल के अंदर अभी हमने कोई भी टेबल डाटा नहीं दिया है, इसलिए यहाँ पर ब्लैंक शो हो रहा है। तो अभी हमने क्या किया, चार टी आर ले लिया है। अब इन चारों टी आर के अंदर हमें क्या करना होगा, तो हमें इन चारों के अंदर टेबल डाटा देना होगा। तो टेबल डाटा हम कैसे देंगे, तो टेबल डाटा देने के लिए हम यूज करते हैं टी डी टैग का। डॉट पी एन जी पर क्लिक करते हैं तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे टेबल डाटा जो कितना है, तो फर्स्ट रो में आप देखेंगे एक दो तीन चार, तो चार टेबल डाटा है। तो हम क्या करेंगे, चार टीडी लेंगे। तो टीडी टैग का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आ जाते हैं और फर्स्ट ईयर में हम क्या करते हैं, यहाँ पर टीडी टैग का इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा एक हो गया टीडी, उसके बाद हम दूसरा लेते हैं टीडी। क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे टेबल डाटा में, तो टेबल डाटा यहाँ पर चार है, वन टू थ्री फोर, तो हमें तो इसीलिए हमें चार टीडी लेना होगा। तो अभी हमने यहाँ पर दो टीडी बना लिया है, ऐसे ही हम यहाँ पर दो और बनाएंगे, तीन हो गया, उसके बाद हमारा ये चौथा हो गया। तो अभी हमने क्या किया है, फर्स्ट टीआर में हमने चार टीडी यहाँ पर दे दिया है। अब हमें क्या करना है, इन चारों को कॉपी कर लेना है, क्योंकि सेम आप देखेंगे अगर तो यहाँ पर एक दो तीन चार है, ऐसे सेकेंड रो में भी वन टू थ्री फोर है। तो हमें सबको सेम करना है। तो सेम करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये हमारा फर्स्ट टी आर हो गया। अब सेकेंड टी आर में हम इसको इस टी डी को जो कॉपी किया है यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद सेम प्रोसेस हम नेक्स्ट वाले में करेंगे, थर्ड वाले में हम इसको पेस्ट कर देंगे। उसके बाद लास्ट वाले में भी हम क्या करेंगे, टीडी को पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पर अभी आपको कोई भी चेंजेस नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि अभी भी हमने टीडी में कोई भी डाटा नहीं दिया है। अब हमारा क्या काम है, अब हम यहाँ पर आएंगे सबसे ऊपर, तो यहाँ पर देखेंगे टेबल में, तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ, फर्स्ट में नंबर लिखा हुआ है। अगर फर्स्ट में नंबर लिखा हुआ है तो हमें नंबरिंग कैसे यहाँ पर करना है, तो नंबरिंग करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए दोस्तों यहाँ पर जो टीडी आपको दिख रहा है, तो यहाँ पर टीडी जो है आप यहाँ पर आएंगे तो फर्स्ट टीडी जो है यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट करता है, सेकेंड टीडी जो है इसको रिप्रेजेंट करेगा, थर्ड टीडी जो है इसको रिप्रेजेंट करेगा और फोर्थ जो टीडी है इसको रिप्रेजेंट करेगा। जैसे कि यहाँ पर ये वाला फर्स्ट हो गया टीडी, सेकेंड वाला जो है ये, ये हो गया, यानी सेकेंड वाला ये हो गया और थर्ड वाला ये है। तो टीडी यहाँ पर ये थर्ड है, तो इसमें आप जो भी डाटा लिखेंगे यहाँ पर शो होगा थर्ड वाले में। ऐसे ही ये फोर्थ है, तो आप इस वाले टीडी में जो भी लिखेंगे यहाँ पर शो होगा। तो अब आपको कुछ आइडिया हो गया होगा कैसे हम इस टेबल को लिखेंगे। तो जैसे यहाँ पर आपको पहले ही बताया, यहाँ पर अगर एक हमको लिखना है तो हमें क्या करना होगा, फर्स्ट वाले में यहाँ पर देना होगा। ऐसे ही अगर हमको यहाँ पर दो लिखना है तो हमने जैसे पहले ही आपको बताया, फर्स्ट जो टीडी है यहाँ पर, ये जो फर्स्ट टीडी है, ये वाला फर्स्ट जो टीडी है इसको रिप्रेजेंट करता है, पहले कॉलम को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर हमने एक लिखा, उसके बाद हम दो लिखेंगे तो सेकंड जो टेबल रो है इसके अंदर हम दो लिखेंगे। उसके बाद हम यहाँ थर्ड वाले में आ जाते हैं, तो थर्ड वाले में भी हम फर्स्ट टीडी में थ्री लिखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, फोर्थ टीआर में हम यहाँ पर फोर लिखेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा डाटा जो है कुछ इस तरह से हो चुका है। अभी आपको यहाँ पर बॉर्डर नहीं दिख रहा होगा तो हम बॉर्डर भी यूज करेंगे। तो अभी हमारा टेबल जो है रेडी हो रहा है, तो कुछ इस तरह से हमने अपना टेबल का नंबरिंग कर लिया वन टू थ्री फोर। आप यहाँ पर देखेंगे टेबल में नंबर जो है वन टू थ्री फोर यहाँ पर शो हो रहा है। अब उसके बाद देखिए बिल गेट्स लिखा हुआ है, फाउंडर माइक्रो लिखा हुआ है, उसके बाद वन हज़ार डॉलर लिखा हुआ है। तो अब हमें कुछ इस तरह से लिखना है। तो जैसे हमने पहले ही बताया था यहाँ पर कि ये टीडी जो है सेकंड वाला जो है ये किसको रिप्रेजेंट करता है, इसको रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद ये जो थर्ड टीडी है ये किसको रिप्रेजेंट करता है, इसको रिप्रेजेंट करता है। ऐसे फोर टेबल डाटा के लिए हम क्या करेंगे, इसको इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट सेकंड थर्ड इस तरह लिखा हुआ है। तो अब हम क्या करते हैं, फर्स्ट वाले में क्या डाटा था, यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट में बिल गेट्स लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं बिल गेट्स। थर्ड वाले में क्या लिखा हुआ था, तो आप यहाँ पर देख लेंगे थर्ड में लिखा हुआ फाउंडर माइक्रो, तो हम यहाँ पर लिख देंगे थर्ड वाले में F O U N D R founder micro. यहाँ पर हमने फाउंडर माइक्रो लिख दिया। उसके बाद फोर्थ में हमारा है वन हज़ार डॉलर, तो हम यहाँ पर फोर्थ वाले में लिख देंगे वन हज़ार डॉलर। डॉलर का हम साइन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो कुछ इस तरह से हमारा जो टेबल है यहाँ पर आ चुका है। फर्स्ट में बिल गेट्स लिखा हुआ है, फाउंडर माइक्रो है और वन हज़ार डॉलर। कुछ इस तरह से हमारा टेबल यहाँ पर है, जैसे बिल गेट्स, फाउंडर माइक्रो और वन हज़ार डॉलर, कुछ इस तरह से यहाँ पर शो हो रहा है। फर्स्ट रो में है तो फर्स्ट रो में हमने ये कर दिया। उसके बाद हमारा सेकंड रो है, सेकंड रो में हम कुछ इस तरह से लिखेंगे। तो हमारा सेकंड टेबल रो ये है और यहाँ पर हमने नंबरिंग पहले ही कर दी है। ये टेबल डाटा जो है कुछ इस तरह से यहाँ पर शो होगा। अगर आप यहाँ पर लिखेंगे तो स्टीव जॉब एप्पल फाउंडर 1200 डॉलर, इसको आप लिखेंगे तो कुछ इसी तरह से आपको शो होगा। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्टीव जॉब लिखते हैं पहले में स्टीव, के बाद हमारा जो थर्ड वाले में क्या लिखा हुआ है, फाउंडर माइक्रो लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पर फाउंडर माइक्रो लिख देते हैं। अमाउंट जो लिखा हुआ था यहाँ पर लिखा हुआ 1200 डॉलर, तो हम यहाँ पर 1200 डॉलर कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा सेकंड रो भी यहाँ पर तैयार हो चुका है। अब आ जाते हैं हम थर्ड रो में। तो थर्ड रो में आप देखेंगे क्या लिखा हुआ, थर्ड रो में लिखा हुआ लैरी पेज गूगल फाउंडर और 1300 डॉलर। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं थर्ड पेज में लैरी पेज, यहाँ गूगल फाउंडर हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे गूगल फाउंडर। उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे 1300 डॉलर, क्योंकि यहाँ पर अमाउंट 1300 डॉलर लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे 1300 डॉलर। ऐसे ही हम आ जाते हैं फोर्थ वाले टेबल रो में। तो फोर्थ टेबल रो में हमारा टेबल डाटा क्या है, मार्क जुकरबर्ग और फाउंडर Facebook और 15 डॉलर। तो हम जुकरबर्ग फाउंडर Facebook, यहाँ पर हम लिख देते हैं फाउंडर Facebook. उसके बाद यहाँ पर डॉलर जो है हम देख लेते हैं कितना लिखा हुआ है, यानी अमाउंट तो यहाँ पर 1500 डॉलर है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 1500 डॉलर। तो अभी हमारा जो टेबल जो है लगभग रेडी हो चुका है। अब आप यहाँ पर देखेंगे हमारा जो डाटा है यहाँ पर टेबल फॉर्मेट में आ चुका है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और है, यहाँ पर टेबल हीट है। तो टेबल हीट हम कैसे लगाएंगे, तो टेबल हीट लगाने के लिए हमको क्या यूज करना होगा, टी हीट का यूज करना होगा। तो इस टेबल हीट को हम कैसे यूज करेंगे, तो यहाँ पर आ जाते हैं हम टेबल HTML में, और टेबल के अंदर ही हम, हम यहाँ पर जैसे टेबल हमने यहाँ से टेबल शुरू किया है, तो इसके जस्ट नीचे हम यूज करेंगे टी हीट टैग का। तो टी हीट टैग हम कैसे लिखेंगे, तो टी हीट टैग लिखने के लिए यहाँ पर हम लिखेंगे टी हीट, और यहाँ पर आप देखेंगे इसका ओपनिंग टैग है, उसके बाद इसका क्लोजिंग टैग है। तो अब हम टेबल हीट बनाना चाहते हैं तो इसके जस्ट अंदर हमें क्या करना होगा, टी एच का यूज करना होगा, टी एच टैग का यूज करना होगा। तो टी एच टैग का यूज करने के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे टी एच टैग। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से हम टी एच टैग लिखेंगे। अभी हमने यहाँ पर एक टी एच बना लिया है, तो यहाँ पर हमें तो चार टी एच चाहिए ना। तो जैसे यहाँ पर one two three four, four table head है ना, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पर चार टी एच बनाना होगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एक और, उसके बाद हम एक और बना लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर एक और बना लेंगे। तो अभी हमने क्या किया है, टेबल हीट बनाने के लिए यहाँ पर टी हीट का इस्तेमाल किया है। कहाँ पर ही किया है, टेबल के जस्ट नीचे ही किया है। उसके बाद हम यहाँ पर टेबल हीट के अंदर हमने क्या किया है, टेबल हीडर का इस्तेमाल किया है। तो हमने चार टेबल हीडर बनाना था, तो हमने यहाँ पर क्या किया है, चार टी एच का यूज किया है। अब इस टी एच के अंदर हमें क्या लिखना है, तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर नंबर लिखा हुआ है। तो पहले वाले में नंबर लिखा हुआ, तो पहले टी एच में हम नंबर लिख देते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एन ओ लिख देते हैं, तो ये हमारा नंबर यहाँ पर आप देखेंगे शो होने लगा। उसके बाद हमारा सेकंड में क्या है, तो सेकंड में नेम है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं नेम।
उसके बाद थर्ड वाले में हमारा क्या है, तो पोजीशन है, तो पोजीशन हम थर्ड वाले में लिखेंगे। तो अभी हमने नंबर, नेम, पोजीशन और उसके बाद लास्ट जो हमारा है सैलरी, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं लास्ट वाले में सैलरी आर वाई। तो अभी हमने लास्ट में लिख दिया है। ये टेबल जो हमारा बनकर रेडी हो चुका है, यहाँ पर आप देखेंगे ये टेबल हमारा है और टेबल जो है आप इसको थोड़ा सा ऐसे करेंगे तो देखिए अच्छा दिखने लगेगा। तो अभी हमारा टेबल जो ये वाला टेबल है इससे मिलता जुलता टेबल बन चुका है, लेकिन इसमें क्या है, इसमें आपको बॉर्डर दिख रहा होगा और इसमें बॉर्डर नहीं दिख रहा होगा। तो हम बॉर्डर कैसे बनाएंगे, तो चलिए हम बॉर्डर भी बना लेते हैं। तो बॉर्डर बनाने के लिए हमें HTML एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करना होगा। तो इसके लिए हम टेबल HTML में आ जाते हैं और टेबल में हमें बॉर्डर देना है। तो हम बॉर्डर देने के लिए इस टेबल टैग में क्या करेंगे, यहाँ पर हम स्पेस देंगे। स्पेस देने के बाद हम यहाँ पर लिखेंगे बॉर्डर। तो बॉर्डर लिखेंगे तो बॉर्डर लिखने के बाद यहाँ पर आपको इक्वल साइन लगाना और डबल कोड यूज करना। डबल कोड के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए बॉर्डर जैसे ही मैंने लिखा तो यहाँ पर जो है बॉर्डर बनकर रेडी हो चुका है। बॉर्डर के लिए हमने कोई भी यहाँ पर वैल्यू नहीं दी है। तो अगर हम यहाँ पर टेन पी एक्स देते हैं तो देखिए क्या होता है। तो यहाँ पर टेन पी एक्स जैसे ही हमने लिखा तो यहाँ पर देखिए एक बॉर्डर बन चुका है। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको टेबल में थोड़ा सा स्पेस दिख रहा होगा।
तो
इस स्पेस को आप कैसे ख़त्म करेंगे, उससे पहले हम टेबल बॉर्डर को जो वैल्यू है इसको हम वन कर देते हैं तो कुछ इस तरह से हमारा टेबल दिखेगा, क्योंकि हमें इस तरह का टेबल बनाना है। तो टेबल बनाने के लिए हम यहाँ पर देखिए बॉर्डर तो हमने बना लिया है, पर बॉर्डर के अंदर गैपिंग है और इसमें गैपिंग नहीं है। तो हम क्या करेंगे, गैपिंग को कम करने के लिए इसी TABLE TAG के अंदर हमको क्या लिखना होगा, सेल स्पेसिंग लिखना होगा। तो हम यहाँ पर इसकी वैल्यू वन रखते हैं और यहाँ पर लिखते हैं सेल स्पेसिंग। तो यहाँ पर सेल स्पेसिंग हमको लिख देना है। सेल स्पेसिंग लिखने के बाद हम यहाँ पर इक्वल साइन लगाएंगे और डबल कोट के अंदर हमें लिखना होगा जीरो पी एक्स। अगर आपको बता देते हैं, अगर सेल स्पेसिंग में आपको यहाँ पर वैल्यू नहीं देते हैं तो क्या होगा, यहाँ पर HTML में डिफ़ॉल्ट जो सेल स्पेसिंग जो वैल्यू होता है पाँच से छः पी एक्स तक होता है। तो अगर हम इसको जीरो पी एक्स दे देते हैं तो अभी आप ये देखेंगे हमारा जो टेबल है बनकर रेडी हो चुका है कुछ इस तरह से। और यहाँ पर अगर इस टेबल को आप देखेंगे और इस टेबल को हम थोड़ा सा इधर करते हैं तो दोनों टेबल में आपको कोई भी डिफरेंट नहीं दिख रहा होगा। दोनों टेबल हमारा सेम बनकर रेडी हो चुका है। आप यहाँ पर देखेंगे नंबर, नेम, पोजीशन, सैलरी जो भी लिखा हुआ है सारी चीज़ें यहाँ पर सेम शो हो रही है। हैं अगर आप टेबल में यहाँ पर जैसे चाहते हैं हीट के अंदर कलर देना तो आप बैकग्राउंड का यूज कर सकते हैं। जब हम सी एस पढ़ेंगे तो सी एस के अंदर हम टेबल के बारे में आपको और डिटेल से बताएंगे कैसे आप टेबल को कलर दे सकते हैं। इस तरह का HTML TABLE यहाँ पर हमने बहुत ही आसानी से बना लिया है। अगर आपको HTML TABLE में कोई भी सवाल करना तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट HTML टॉपिक के साथ। Thank you for watching.